नमस्कार विद्यार्थियों, political science classes में पुनः आपका स्वागत है। और ई लर्निंग के इस प्लेटफॉर्म को आप काफ़ी इंजॉय कर रहे होंगे, मैं ये उम्मीद कर रहा हूँ आपसे। और साथ ही साथ मैं सोचता हूँ कि जो नोट्स हैं वो भी आप तैयार कर रहे होंगे, ताकि आपकी जो विश्वविद्यालय की जो परीक्षाएँ हैं वो और जो प्रतियोगी परीक्षाएँ हैं उनके लिए आपके लिए कंटेंट तैयार हो जाए। तो आज एक नए व्याख्यान के साथ मैं पुनः उपस्थित हुआ हूँ और आज का व्याख्यान मैंने पहले से ही श्याम पट पे लिख के रखा है। और आज का जो हमारा व्याख्यान है वो भारतीय संविधान में संशोधन की जो प्रक्रिया है उससे जुड़ा हुआ है। तो आज के संपूर्ण व्याख्यान में मोटे तौर पर हम भारतीय संविधान में जो संशोधन की प्रक्रिया है उसके संबंध में चर्चा करेंगे। देखिए, न, न केवल विश्वविद्यालय की परीक्षाओं, न केवल अकादमिक परीक्षाओं, बल्कि प्रतियोगी परीक्षाओं के लिहाज से भी ये जो प्रकरण है पूरा का पूरा इंपॉर्टेंट है और काफ़ी गुड टॉपिक है अपने आप में। निश्चित रूप से जब भारतीय राजनीतिक व्यवस्था से सवाल बनते हैं तो भारतीय संविधान से सवाल बनते हैं, और भारतीय संविधान से अगर कहीं सवाल बनते हैं तो कहीं ना कहीं उसमें 50% से अधिक चांसेस होते हैं कि इस प्रकरण से कोई ना कोई सवाल जरूर बनेगा। अगर दो तीन सवाल भी इंडियन पॉलिटिक्स से आते हैं तो हम ये मान के चलते हैं कि एक सवाल यहाँ से जरूर आएगा। तो भारतीय संविधान में संशोधन की जो प्रक्रिया है उसको हम आज पढ़ेंगे। देखिए, इस प्रकरण को मैं बोर्ड पे लेके आऊँ, आपको नोट्स तैयार कराऊँ, इससे पहले आप ये समझ लें कि <clears throat> भारतीय संविधान में जो संशोधन की प्रक्रिया है उसका जो उल्लेख है वो अनुच्छेद 368 में है। मैंने पहले से मेंशन करके रखा है, अनुच्छेद 368 में और अनुच्छेद 368 भाग 20 में है। तो भारतीय संविधान का भाग 20 है वो संविधान संशोधन की प्रक्रिया का वर्णन करता है, और अनुच्छेद 368 जो कि भाग 20 का हिस्सा है, इसमें संपूर्ण प्रक्रियाएं जो भारतीय संविधान में संशोधन करती हैं उनका विस्तार से वर्णन किया गया है। देखिए, हम पूरे आर्टिकल को नहीं पढ़ेंगे, हम आर्टिकल 368 के जो विभिन्न क्लोज हैं उनको नहीं पढ़ेंगे, बल्कि आर्ट, आर्टिकल 368 का जो मर्म है, आर्टिकल 368 का जो भाव है उसको पढ़ने का प्रयास करेंगे। आप प्रकरण को शुरू करने से पहले ये समझ लें कि भारतीय संविधान में जो संशोधन हैं वो तीन तरह से होते हैं। आप मेरे शब्दों पे ध्यान दीजिए, मैं तीन विधियां नहीं बता रहा हूं, मैं आपको बता रहा हूं कि तीन तरह से, तीन प्रकारों से, तीन विभिन्न पद्धतियों से भारतीय संविधान में संशोधन हो जाते हैं। ये आपको याद रखना है। पहला एक सवाल यहाँ ये ध्यान देना है कि भारतीय संविधान में जो परिवर्तन होते हैं, बदलाव होते हैं, चेंजेस जो होते हैं, वो तीन तरह से हो सकते हैं, तीन अलग-अलग मेथड से हो सकते हैं। हाँ, अब मैं बात कर रहा हूं कि भारतीय संविधान में से बहुत से उपबंध हैं जिनको बिना संविधान संशोधन किए ही बदला जा सकता है। इसके लिए संविधान संशोधन विधेयक लाने की आवश्यकता नहीं है, संविधान संशोधन करने की आवश्यकता नहीं है। मैं आपको ये बता दूं, सबसे पहला और महत्वपूर्ण भाग है इस चैप्टर का यही है कि भारतीय संविधान में अगर बदलाव करना हो, आप ये समझते होंगे कि संविधान में जो बदलाव करने वाला कोई कानून होगा वो संविधान संशोधन विधेयक होगा और वो संविधान संशोधन दर्ज हो जाएगा। जैसे हम मानते हैं कि सौ से अधिक संशोधन भारतीय संविधान में हो गए हैं, लेकिन आपको ध्यान देना है कि भारतीय संविधान में संशोधन भी हो जाता है और उसको हम संशोधन भी नहीं बोलते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो <clears throat> भारतीय संविधान में ऐसे बहुत सारे उपबंध हैं जिनको बिना संविधान संशोधन किए ही बदला जा सकता है। अर्थात जो संसद है वो जिस तरह से साधारण कानून बनाती है, साधारण विधियों का निर्माण करती है, उसी विधि से, कोई अलग मेथड नहीं है, उसी विधि से संविधान में बदलाव कर देती है। संविधान में बदलाव भी हो जाता है और हम उसको संविधान संशोधन भी नहीं कहते हैं। ये अपने आप में इंपॉर्टेंट बात है। संविधान संशोधन वही है जो अनुच्छेद 368 में दी गई प्रक्रियाओं के माध्यम से किया जाए, अनुच्छेद 368 में बताई गई प्रक्रियाओं का पालन करते हुए किया जाए। यानी हम ये कह सकते हैं कि भारतीय संविधान में होने वाला प्रत्येक परिवर्तन संविधान संशोधन नहीं है, बल्कि संविधान संशोधन वही है जो अनुच्छेद 368 में दी गई प्रक्रियाओं के माध्यम से पूर्ण किया जाए। और मैं बता दूं आपको, अनुच्छेद 368 में भारतीय संविधान को अमेंड करने के लिए, संविधान को संशोधित करने के लिए केवल दो विधियां हैं, दो मेथड हैं, केवल दो विधियां हैं। मैं ये पहले बता चुका हूं कि तीन तरह से संविधान बदलता है, लेकिन अनुच्छेद 368 जो कि संविधान संशोधन प्रक्रिया का वर्णन करता है, उसमें केवल दो विधियां बताई गई हैं। मैं चर्चा करूंगा आपके सामने। एक आप याद रखें कि संसद के किसी भी सदन में संविधान संशोधन विधेयक को रखा जा सकता है। संसद के किसी सदन का मतलब हो गया कि इसमें कोई शर्त नहीं है कि संविधान संशोधन जो विधेयक है वो लोकसभा में लाया जाएगा या राज्यसभा में लाया जाएगा। एक बात, इसको आप लोकसभा में रख सकते हैं और इसको राज्यसभा में भी रख सकते हैं। हाँ, दोनों से पास होना आवश्यक है। एक तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात यह है कि संविधान संशोधन विधेयक को कोई आवश्यक नहीं है कि कोई सरकारी सदस्य ही रखे, अर्थात जो सरकार का कोई मंत्री है वो ही रखे। आवश्यक ये भी है, मतलब हो ये भी सकता है कि कोई गैर सरकारी सदस्य, अर्थात जो सरकार के विरोध का सदस्य है, वो भी संविधान में संशोधन विधेयक रख सकता है। ये एक छूट है, दोनों तरह से आप मान सकते हैं इसको। एक बात। दूसरा, देखिए, संविधान संशोधन जो विधेयक है उसको रखने से पूर्व राष्ट्रपति की पूर्वानुमति आवश्यक नहीं है। यह भी इंपॉर्टेंट चीज़ है अपने आप में। आप समझते हो कि भाई संविधान में संशोधन करने जैसे कोई विधेयक होगा तो उसमें राष्ट्रपति की पूर्वानुमति लेनी आवश्यक होगी? नहीं, राष्ट्रपति की पूर्वानुमति की आवश्यकता नहीं है। एक आप ये भी समझ लें कि जो राज्य विधानमंडल हैं, जो विभिन्न राज्य हैं भारत में, उन राज्यों के जो विधानमंडल हैं, उनकी जो विधायिकाएं हैं, उनको 368 के तहत संविधान संशोधन में हिस्सा दिया गया है। संविधान संशोधन प्रक्रिया में राज्य के जो विधानमंडल हैं, राज्य की जो विधायिकाएं हैं, उनका भी रोल होता है। सब संशोधनों में नहीं होता है, कुछ ऐसे संशोधन होते हैं उनमें उनकी भी भूमिका होती है। लेकिन आप ध्यान रखें, संविधान संशोधन की प्रक्रियाएं हैं या संविधान संशोधन का जो आरंभ है वो राज्यों की विधानमंडलों या राज्यों की विधायिकाओं से नहीं हो सकता। ठीक है। एक और महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि राष्ट्रपति की अनुमति आवश्यक नहीं है, और दूसरा दोनों सदनों में अगर गतिरोध हो जाए, मान लीजिए संविधान संशोधन विधेयक है और एक सदन से पास हो गया हो, दूसरे सदन ने उसको पास नहीं किया हो, तो वो प्रस्ताव है, वो विधेयक है, वो गिर जाएगा, वो एक्ट नहीं बन पाएगा, कानून नहीं बन पाएगा। इसमें जो जॉइंट बैठक है, जॉइंट सेशन है, उसका प्रावधान नहीं किया गया है। अर्थात भारतीय संविधान में संशोधन के लिए राज्यसभा से, लोकसभा से अलग अलग उसको पास होना पड़ेगा, तभी वो संविधान में संशोधन हो पाएगा। संविधान संशोधन विधेयकों के लिए जॉइंट सेशन की जो व्यवस्था है वो संविधान में नहीं की है, एक बात। फिर अगर मैं बात कर लूँ, दूसरी महत्वपूर्ण बात है तो ये है कि संविधान संशोधन विधेयक अगर लोकसभा ने उसको पास कर दिया हो, अनुच्छेद 368 में जो प्रक्रिया दी गई हैं उन प्रक्रियाओं को पालन, उनका प्रक्रियाओं का पालन होते हुए अनुच्छेद 368 में जो दी गई शर्तें हैं उनके अनुकूल अगर संविधान संशोधन विधेयक लोकसभा से पास हो जाए, लोकसभा से पास होने के पश्चात राज्यसभा से पास हो जाए, या हम ये भी कह सकते हैं पहले राज्यसभा से पास हो जाए और उसके बाद लोकसभा से पास हो जाए, तो फिर उसके पश्चात राष्ट्रपति उसको उस पर हस्ताक्षर करेगा, राष्ट्रपति उस पर अपनी अनुमति देने के लिए बाध्य है, राष्ट्रपति उसके साइन करने के लिए बाध्य है, राष्ट्रपति उसको रोक नहीं सकता। जे भी जो वीटो है उस पावर का इस्तेमाल करके उसको रोक नहीं सकता, और ख़ास बात है उसको पुनर्विचार के लिए भी संसद को वापस नहीं लौटा सकता। राष्ट्रपति उस पर अनुमति देने के लिए बाध्य है। ये व्यवस्था मूल संविधान में नहीं थी, लेकिन चौबीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर के माध्यम से ये व्यवस्था कर दी गई है कि अब संविधान संशोधन जो विधेयक हैं जो राष्ट्रपति के विचारार्थ लाए जाएंगे, राष्ट्रपति उन पर अनुमति देगा, अनुमति देना उसके लिए आवश्यक है, उसको पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता, उस अनुमति को रोक भी नहीं सकता। ये इंपॉर्टेंट बात है। तो मैं बात कर रहा हूं तीन विधियों की। मैं आपको इस व्याख्यान की शुरुआत में बता चुका हूं कि संविधान में संशोधन करने की कुल तीन विधियां हैं। यद्यपि मैं ये नहीं कह रहा हूं आपको कि अनुच्छेद 368 में तीन विधियां बताई गई हैं, नहीं, तीन तरह से संविधान बदलता है, तीन मेथड से बदलता है। तो तीन विधियों की पहले मैं बात करता हूं, उसके बाद 368 की बात करेंगे हम। तो देखिए जो तीन प्रकार हैं, तीन तरह से बदलता है, और जो पहला प्रकार है उसको हम बोलते हैं साधारण बहुमत से। साधारण बहुमत, देखिए साधारण बहुमत का मतलब यहाँ पे, साधारण बहुमत का जो संदर्भ है वो यहाँ पे ये है कि आधे से एक अधिक, यदि किसी सदन में किसी विधेयक पर विचार हो रहा हो, उस पर मतदान हो रहा हो, तो उस समय जो उपस्थित सदस्य हैं जो सदन में बैठे हुए हैं और मतदान में भाग लेते हैं, उनके आधे मत अगर प्राप्त हो जाएं तो हम कहते हैं कि उस विधेयक ने साधारण बहुमत प्राप्त कर लिया या साधारण बहुमत से वो पास हो गया है। मान लेते हैं कि अगर मैं एग्जाम्पल के रूप में आपको समझाऊं तो हम ये समझ सकते हैं कि राजस्थान विधानसभा में मान लीजिए कुल जो सदस्य संख्या है वो 200 है, लेकिन किसी दिन किसी दिन किसी विधेयक पर चर्चा के समय केवल और केवल हम ये मान सकते हैं कि 100 सदस्य उपस्थित हुए।
सौ तो एब्सेंट हैं, केवल सौ ही व्यक्ति आए हैं। और मान लीजिए सौ उपस्थित हुए हैं तो उन सौ लोगों ने मतदान में भाग लिया है, सौ के सौ ने मतदान भी किया है, किसी विधेयक पे उसके पक्ष में या उसके विरोध में मतदान किया है। और मान लीजिए मतदान ऐसे हुआ है, इक्यावन व्यक्तियों ने कहा हाँ और उनचास ने कहा ना। अगर इक्यावन व्यक्तियों ने उस समय जो उपस्थित थे उसके बहुमत ने अगर उसके समर्थन में हाँ में मत दिया है या अनुसमर्थन में मत दिया है तो वो विधेयक यहाँ से पास हो गया। इसको बोलते हैं साधारण बहुमत। तो पहली जो विधि है भारतीय संविधान में संशोधन की, उसका नाम है साधारण बहुमत से ये पास होता है। और साधारण बहुमत का मतलब है जिस तरह से सामान्य कानून नहीं बनते क्या देश में, सामान्य विधियाँ नहीं बनती क्या, उन्हीं विधियों की तरह ही भारतीय संविधान में संशोधन होता है। उसी उसी विधि की जो हम कह सकते हैं प्रक्रिया को अपनाकर भारतीय संविधान में संशोधन हो जाता है। मैं आपको बता सकता हूँ, राज्यों के नाम बदलने हो, अगर राज्यों के नाम बदलने हो तो राज्यों के नाम भारतीय संविधान में जो लिखित हैं, वर्णित हैं, अगर उनके नाम बदल गए हैं किसी विधेयक से तो वो संविधान संशोधन विधेयक भी नहीं है और राज्य का नाम भी बदल गया है। ठीक है, तो राज्यों के नाम, क्षेत्र बदलने हो, उनकी सीमाएँ बदलनी हो, मैं मैं ये कह सकता हूँ कि अनुच्छेद दो, अनुच्छेद तीन, अनुच्छेद चार के जो प्रावधान है, पहली अनुसूची और चौथी अनुसूची में जो परिवर्तन है वो इस तरह से हो सकते हैं। किसी राज्य में विधान परिषद का निर्माण अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के तहत हो रहा हो तो वो संशोधन भी हो जाएगा और उसका जो अवसादन है, उसका समापन है, वो भी इस तरह से हो सकता है। तो देखिए, इन तमाम मामलों में राज्यों के नाम बदले जा रहे हैं, सीमाएँ बदली जा रही हैं, क्षेत्र बदले जा रहे हैं, तो क्या हो रहा है, संविधान में संशोधन हो रहा है, लेकिन उसको हम संविधान संशोधन विधेयक नहीं कहते। ये बदल भी जाएगा लेकिन इसको हम संशोधन की कैटेगरी में नहीं रखते हैं। तो ये पहला है, साधारण बहुमत से होता है। तो मोटे तौर पर इसमें जो संशोधन होंगे वो मैं ये कह सकता हूँ अनुच्छेद दो तीन चार, दो तीन चार, और आप ये मान सकते हैं कि राज्यों के नाम, सीमा, क्षेत्र, सीमा, क्षेत्र, इनमें जो परिवर्तन होंगे वो इस तरह से किए जा सकते हैं। आप ध्यान देखें, साधारण बहुमत की जो ये पद्धति है ये अनुच्छेद 368 में कहीं भी वर्णित नहीं है। अनुच्छेद 368 केवल दो विधियों की बात करता है और वो दो विधियां कौन सी हैं वो मैं अब बताने जा रहा हूं आपको। ये साधारण बहुमत से तो हो जाता है, इस तरह से एक, एक प्रावधान तो ये है जिसके माध्यम से संविधान में बदलाव होता है, और दो प्रावधान वो हैं, दो विधियां वो हैं जो अनुच्छेद 368 ने बताई हैं। हमें किसी भी सवाल का प्रतियोगी परीक्षा में उत्तर देते समय ये ध्यान रखना है। सामान्यतः यह पूछता है कि भारतीय संविधान में कितनी संशोधन की प्रक्रियाओं का वर्णन किया गया है, तो आप लिखेंगे उत्तर दो। केवल संविधान संशोधन की दो विधियां हैं जो अनुच्छेद 368 में उल्लेखित हैं। तो मैं बात कर रहा हूं पहली विधि की। एक तो यह हो गया साधारण बहुमत, ये जो विधि नहीं है। अब मैं बात कर रहा हूं पहली विधि की और प्रकार हो गया दूसरा, इन दूसरी तरह से। तो पहली विधि कौन सी है? विशेष बहुमत।
विशेष बहुमत से। तो देखिए जो पहली विधि है अनुच्छेद 368 में वर्णित है, और दूसरा प्रकार है जिसके माध्यम से संविधान बदल रहा है वह है विशेष बहुमत के द्वारा। सबसे पहले तो आप समझ लें कि विशेष बहुमत क्या है। देखिए विशेष बहुमत का इस संविधान संशोधन के संदर्भ में आप ये पॉलिटिकल स्टूडेंट हैं, आप ध्यान रखें कि विशेष बहुमत का भारतीय संविधान को जब हम पढ़ते हैं तो अलग-अलग संदर्भों में अलग-अलग प्रयोग होता है। यहाँ पे संविधान संशोधन के मामले में जो विशेष बहुमत है इसका जो अर्थ है वो ये है, मान लीजिए कोई संविधान संशोधन विधेयक लोकसभा में रखा गया है, लोकसभा की कुल सदस्य संख्या 543 है, ठीक है। तो जब किसी विधेयक को विशेष बहुमत से पास किया गया है तो इसका मतलब है उस सदन की कुल सदस्य संख्या का बहुमत, यानी 543 का बहुमत, उस सदस्य संख्या की, उस सदन की सदस्य संख्या का बहुमत, यानी इसका बहुमत का मतलब हो गया आधे से एक अधिक। मैं मान सकता हूं दो सौ तिहत्तर, दो सौ तिहत्तर हो सकता है। अगर मैं बात कर लूं दो सौ तिहत्तर से भी कम हो जाएगा, यहाँ पर दो सौ बहत्तर से काम चल जाएगा। अगर 545 है, अगर मैं बात कर लूं यहाँ पे निर्वाचित की मैं जोड़ नहीं रहा हूँ, पाँच सौ तिरालीस तो केवल निर्वाचित है ये। और मान लीजिए किसी समय लोकसभा में दो जो एंग्लो इंडियन है वो मनोनीत नहीं किए गए हैं, केवल पाँच सौ तिरालीस सदस्य हैं लोकसभा में, तो लोकसभा में पाँच सौ तिरालीस सदस्य हैं तो पाँच सौ तिरालीस का बहुमत दो सौ बहत्तर हो जाएगा। तो विशेष बहुमत से जब संविधान में संशोधन होता है तो इसका मतलब हो गया है कि दो सौ बहत्तर वोट उस विधेयक के समर्थन में आने ही आने चाहिए, क्योंकि ये उस सदन की सदस्य संख्या का बहुमत है। अगर इसको हम पाँच सौ तिरालीस से दो पाँच सौ पैंतालीस मान लें तो दो सौ तिहत्तर वोट, दो सौ तिहत्तर वोट, यानी पाँच सौ पैंतालीस लोकसभा सदस्यों में से पाँच सौ पैंतालीस जो लोकसभा की वर्तमान सदस्य संख्या है, इसका जो बहुमत है, साधारण बहुमत है, वो दो सौ तिहत्तर है। तो अगर लोकसभा किसी विधेयक को विशेष बहुमत से पास कर रही है तो इसका एक मतलब तो यह है कि उस विधेयक के पक्ष में दो सौ तिहत्तर वोट पड़े होने आवश्यक हैं, दो सौ तिहत्तर व्यक्तियों का समर्थन उसको मिलना आवश्यक है। और दूसरा इसके साथ कंडीशन यह है, दो सौ तिहत्तर तो मिलने ही मिलने चाहिए, प्लस एक शर्त और है कि उपस्थित और मतदान में भाग लेने वाले सदस्यों का दो तिहाई बहुमत भी मिलना आवश्यक है। उपस्थित एवं मतदान में भाग, मतदान में भाग लेने वालों का कितना बहुमत? दो तिहाई, यानी छियासठ परसेंट, ये भी मिलना आवश्यक है। दोनों कंडीशनों को पूरा करना होगा तब जाके इस मेथड से भारतीय संविधान में संशोधन हो पाएगा। तो इसको बोलते हैं विशेष बहुमत। ये पहली विधि है जो अनुच्छेद 368 में लिखी हुई है। इसके माध्यम से मैं बता दूं आपको, एक तो आप ये समझ लें भारतीय संविधान में जो अधिकांश संशोधन है वो इसी विधि के के द्वारा किए जाते हैं। अधिकांश संशोधन जो हुए हैं अभी तक हमें सौ से अधिक संशोधन हो चुके हैं, अधिकांश संशोधनों को इस विधि से किया गया है। ठीक है, तो अधिकांश संशोधन हो गए। अगर मैं एग्जाम्पल के माध्यम से बताना चाहूँ आपको तो भाग तीन और चार, तीन और चार। भाग तीन और चार का मतलब हो गया मूल अधिकार वाला जो भाग है वो, मूल अधिकारों में कोई संशोधन करना है वो, या भाग चार नीति निर्देशक सिद्धांत है राज्य के, directive principle of the state हैं, वो भाग चार और तीन के जो संशोधन है वो भी इसी विधि से किए जाते हैं। ठीक है, अब मैं बात कर रहा हूं दूसरी विधि की जो अनुच्छेद 368 में लिखी गई है। तो 368 में जो विधि दूसरी विधि लिखी गई है उसकी मैं बात कर लूं, उस विधि का नाम है, पहली विधि हो गई विशेष बहुमत और दूसरी विधि का जो नाम है वो है विशेष बहुमत एवं आधे से अधिक विधानमंडलों की अनुमति। आधे से अधिक विधानमंडलों की अनुमति। इसको आप समझ लें। पहले तो क्या होगा, संविधान संशोधन विधेयक क्या होगा, विशेष बहुमत से लोकसभा से और राज्यसभा से अलग अलग पारित हो, अर्थात लोकसभा की जो कुल सदस्य संख्या है पाँच सौ पैंतालीस, उसका दो सौ तिहत्तर वोट ले प्लस दो तिहाई बहुमत से भी पास हो वो, मतदान में जो भाग लेने वाले सदस्य हैं वहां से पास हो जाए। ठीक इसी प्रक्रिया से वो राज्यसभा से भी पास होगा और राज्यसभा से पास होने के पश्चात भारत के जितने भी राज्य विधानमंडल हैं जहाँ पे विधायक, जहाँ पे विधानसभाएं बनी हुई हैं, उन विधानसभाएं जितनी भी संख्या है जित उस समय उन संख्याओं का बहुमत, मान लीजिए किसी समय अट्ठाईस, भारत में अट्ठाईस राज्य थे, तो अट्ठाईस राज्यों का मतलब हो गया कि उस समय जब संविधान संशोधन विधेयक पारित हुआ तो अट्ठाईस राज्यों का मतलब हो गया कम से कम पंद्रह राज्यों की विधानसभाओं में भी वो पास होना चाहिए। यानी विशेष बहुमत से कहाँ से पास होगा, संसद से, लोकसभा से, राज्यसभा से अलग अलग होगा और उसके पश्चात आधे से अधिक विधानमंडलों की स्वीकृति भी उसको प्राप्त करनी पड़ेगी। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट इस इस चैप्टर का जो सवाल है वो ये है कि विधानमंडलों में वो केवल साधारण बहुमत से पास होगा, वहाँ पे दो तिहाई बहुमत की आवश्यकता नहीं है। जो विधानमंडल हैं यानी पंद्रह राज्यों के जो विधानमंडल हैं, अट्ठाईस राज्य हैं अगर हैं तो पंद्रह राज्यों के विधानमंडल केवल साधारण बहुमत से, केवल साधारण बहुमत का मतलब हो गया उस दिन जब उस विधेयक पे मतदान हो रहा था तो जो उपस्थित थे उसके बहुमत ने इसका समर्थन किया हो। तो इस तरह से ये दूसरी विधि है जो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में लिखी हुई है। इस विधि से मैं बात कर लूँ तो भारतीय संविधान में बहुत कम संशोधन हुए हैं, लेकिन मोटे तौर पर आप ये मान लें कि <clears throat> अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ जो स्वयं है इसमें जो संशोधन होंगे, खुद अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में जो संशोधन होंगे वो संशोधन भी इस दूसरी विधि के माध्यम से होंगे, यानी विशेष बहुमत के द्वारा इसको बदला जाता है। इसमें एक थोड़ा सा अगर मैं बात कर लूँ तो एक कहीं लूप होल है, तो वो ये है कि राज्य अगर संसद ने पास कर दिया हो, लोकसभा ने पास कर दिया हो, फिर उसके बाद में राज्यसभा ने पास कर दिया हो, या राज्यसभा ने पहले पास किया हो फिर लोकसभा ने पास किया हो, तो उसके पश्चात जो आधे से अधिक राज्य हैं उनके विधानमंडल कब तक इसको पास करें, कब तक इसको पास करें, इस पर कोई समय सीमा नहीं है, ये एक लूपहोल है। लेकिन अनुच्छेद 368 के जो संशोधन है वो इस विधि से होंगे। राष्ट्रपति का जो निर्वाचन है उसको बदलना हो तो वो भी इसी विधि से किए जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट और जो हाई कोर्ट हैं, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय की जो शक्ति हैं, उनके संशोधन भी इसी तरह से होंगे। केंद्र राज्य जो विधायी संबंध हैं उनमें कोई परिवर्तन करना हो, सातवीं अनुसूची जो केंद्र राज्यों के मध्य शक्ति विभाजन का काम करती है उसमें कोई परिवर्तन करना हो तो वो भी इसी विधि से किए जाते हैं। तो ये अपने आप में दूसरी महत्वपूर्ण बात है। अगर मैं बात कर लूँ अब तक, तो खुद जो संविधान संशोधन 368 जिसके माध्यम से होते हैं, इस अनुच्छेद 368 में भी तीन संशोधन अब तक हो चुके हैं। सातवां जो संशोधन था वो 1956 में हुआ था। भारतीय संविधान में जो सातवां संशोधन था वो 1956 में जो हुआ था वो इससे संबंधित है। संसद में जो राज्यों को प्रतिनिधित्व दिया गया था इसके माध्यम से इसको बदला गया था। चौबीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर था, उसके माध्यम से ये तय कर दिया गया कि संविधान संशोधन जो विधेयक हैं राष्ट्रपति उनको वीटो नहीं कर सकता, लौटा नहीं सकता, पुनर्विचार के लिए नहीं भेज सकता, उस पर अपनी क्या उसको कहते हैं कंसर्न या अनुमति देने के लिए वो बाध्य है। ठीक है। और तीसरा संशोधन तीन सौ अड़सठ में जो हुआ है वो बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के माध्यम से हुआ है और इसमें ये प्रावधान कर दिया गया कि बयालीसवें संविधान संशोधन के बाद में अनुच्छेद 368 का प्रयोग करके जो भी संविधान में संशोधन किए गए हैं उन संशोधनों को न्यायिक समीक्षा से, न्यायिक पुनरावलोकन से या जुडिशियल रिव्यू से बाहर कर दिया गया था। यद्यपि बाहर नहीं है, लेकिन इस बयालीसवें संशोधन के माध्यम से इस अनुच्छेद 368 में पैरा डालकर इसको बदला गया था। तो अब तक तीन सौ अड़सठ में तीन संशोधन हुए हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज के इस व्याख्यान में आप भारतीय संविधान की जो संशोधन प्रक्रिया है उसको ठीक से समझ पाए होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।